हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एलिफेंट विद फ्लावर्स। तो सबसे पहले हमने फ्लावर्स बनाने हैं, तो मैंने सबसे पहले फ्लावर्स की ड्राइंग कर ली। मैं यहाँ पे तीन फ्लावर्स बना रही हूँ। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने फ्लावर्स बनाए हैं। और इसके बाद हम बनाएँगे हमारे एलिफेंट की सूंड के लिए स्पेस, और उसने पकड़े हुए हैं फ्लावर्स, तो हमने उसकी स्टेम्स को बना लिया। अब उसकी बनाएँगे हम ट्रंक, हमारी एलिफेंट की सूंड, हाथी की सूंड। और उसने एक जो हमारे फ्लावर्स हैं उनको बहुत ही अच्छी तरह से सूंड के साथ पकड़ा हुआ है। अब हम उसका बनाएँगे फेस। तो फेस बनाने के लिए सबसे पहले हमने ड्रॉ करना है हेड पोर्शन, देन ईयर, उसके कान को बनाना है और इस तरह से हम कान बना लेंगे। देन अदर ईयर, हमने जो सामने से हमें ईयर दिखेगा हम उसको इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमने एलिफेंट के दोनों ईयर्स ड्रॉ कर लिए हैं। अब इसी के साथ साथ हम उसकी आईज बनाएँगे। तो आईज बनाने के लिए सबसे पहले हमने आउटर पोर्शन की ड्राइंग की है, देन हमने आई बॉल बनाया है और उसके बाद ही हम साथ में आईब्रो ड्रॉ कर लेंगे। अब हमने बनाना है हमारे एलिफेंट का माउथ। माउथ बनाने के लिए हमने वन लाइन पहले लगाई, देन उसकी माउथ को ओपन शो करना है। तो इस तरह से हमने माउथ की ड्राइंग बना ली। अब हमने बनाने हैं फ्रंट लेग्स। जो हमारे एलिफेंट है वो बैठा हुआ है फ्लावर्स को पकड़ के, तो हमने उसके लिए उसके लेग्स को ड्रॉ कर लिया, फ्रंट वाले को, और बैक वालों को हमने ऐसे दिखाना है कि वो अपने बैक लेग्स को आगे को करके बैठा हुआ है। अब इसी के साथ हम उसकी बैक बॉडी यानी कि पीठ का पोर्शन बनाएँगे। और आप देख सकते हैं हमारे एलिफेंट की जो बॉडी है वो बन चुकी है, वो ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है जो कि हमने एलिफेंट की बनानी थी ड्राइंग। और उसी के साथ हमने बहुत सारे फ्लावर्स बनाने हैं जो कि शो करेगा कि हमारा एलिफेंट जो है फ्लावर के गार्डन में है, जहाँ बहुत सारे फ्लावर्स हैं, रंग बिरंगे और खूबसूरत। ऐसे ही हमने बहुत सारे फ्लावर्स बना लेने हैं।
और उसी के साथ साथ हम थोड़ी सी लीव्स भी बना लेंगे। फ्रंट साइड पे हमने कुछ फ्लावर्स बनाए हैं और उसके बैक साइड पे भी हम कुछ फ्लावर्स बना लेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर जंबो 24 शेड्स डॉम्स के कलर्स रखे हैं, जो कि हमारे क्रेयॉन कलर्स हैं, वैक्स क्रेयॉन कलर्स। और अब हम इन्हीं को यूज़ करके इनको कलर करेंगे। और एलिफेंट पे हमने जो कलर डिसाइड किया है करना, वो हम ले रहे हैं ग्रे कलर। और ग्रे कलर के साथ हम एलिफेंट की पूरी बॉडी को, पूरी ड्राइंग को शेड करेंगे, प्रॉपरली कलरिंग करेंगे, अच्छे से कलरिंग करेंगे और कुछ एरिए को भी हम बिना कलर के नहीं छोड़ेंगे। सारा अच्छी तरह से हमने कलर कर लेना है। आप देख सकते हैं कि हमने माउथ के पोर्शन को ग्रे कलर से कवर कर लिया है। तो उसी के साथ अब हम जो हमारे एलिफेंट की लोअर बॉडी है उसको भी कलर कर लेंगे।
अब हमने हमारे एलिफेंट की फुल बॉडी पे ग्रे कलर कर लिया है। अब इसी के बाद हम लेंगे ब्लैक कलर और ब्लैक कलर से हम हमारे एलिफेंट की आईज को कंप्लीट करेंगे। हमने आई बॉल में ब्लैक कलर यूज़ किया है। उसी के बाद हम अब लेंगे ब्लैक बोल्ड मार्कर। यहाँ मैंने परमानेंट मार्कर का यूज़ किया है। आप चाहें तो इस पे जंबो के बोल्ड मार्कर का भी यूज़ कर सकते हैं, बोल्ड स्केच पेन्स का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ हम हमारे एलिफेंट की ड्राइंग पे आउटलाइन कर देंगे। हमने यहाँ पर हर एक लाइन को हाईलाइट करने के लिए ब्लैक बोल्ड मार्कर का यूज़ किया है और इसी तरह से हमने पूरी ड्राइंग को आउटलाइन कर दी है और सारी ड्राइंग को हाईलाइट भी कर दिया है। साथ ही हम ब्लैक कलर के साथ हमारे एलिफेंट के फुट्स के फ्रंट पोर्शन को कलर कर देंगे और फिर लेंगे हम पिंक कलर। पिंक कलर से हमने ईयर्स के इनर पोर्शन को कलर करना है और साथ में ही माउथ में भी हम पिंक कलर का यूज़ करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास अब प्लांट्स, फ्लावर्स और लीव्स हैं। तो अब हम सबसे पहले ग्रीन लीव्स बनाएँगे। उसी के बाद हम डिफरेंट कलर्स लेके फ्लावर्स में कलर करेंगे। मैंने सबसे पहले रेड कलर लिया है और रेड कलर से मैंने फ्लावर को कलर कर लिया है। जितनी जगह पर मुझे रेड कलर चाहिए तो मैंने उन जगहों पर रेड कलर से कलरिंग की है।
अब मैं ले रही हूँ ऑरेंज कलर और हमने ऑरेंज कलर से भी इसी तरह से अपनी चॉइस से कुछ फ्लावर्स में ऑरेंज कलर कर लेना है। इसी के बाद मैं न्यू कलर ले रही हूँ और न्यू कलर मैंने लिया है पर्पल कलर। तो पर्पल कलर से भी हम कुछ फ्लावर्स को कलर कर लेंगे। अब मैं ले रही हूँ येलो कलर और येलो कलर के साथ भी इसी तरह से हम कुछ फ्लावर्स में येलो कलर अप्लाई करेंगे। अब मैं ले रही हूँ पिंक कलर। जो एक फ्लावर बचा है उसको हम पिंक कलर से कवर करेंगे। और फिर इसके बाद मैं ले रही हूँ ग्रीन कलर। तो मैंने यहाँ पर डार्क ग्रीन कलर लिया है और एलिफेंट के जो ट्रंक में उसने पकड़े हुए फ्लावर्स हैं उनकी स्टेम्स को कलर कर लेती हूँ और साथ ही में लीव्स को भी शेडिंग डिफरेंट ग्रीन कलर से दे देते हैं। अब हम थोड़ी थोड़ी शेडिंग एलिफेंट के कुछ पोर्शंस में ब्राउन कलर से दे रहे हैं। जिस जगह पर हमने थोड़ी शेडो को दिखाना है उन जगहों पर हम ब्राउन कलर को अप्लाई कर रहे हैं।
जैसा कि हमने एलिफेंट को ब्लैक बोल्ड मार्कर से किया था कवर, वैसे ही अब हम फ्लावर्स को भी ब्लैक बोल्ड मार्कर से आउटलाइन करेंगे। और सबसे पहले हमने जो हमारे फ्लावर्स हैं उनके मिडल पोर्शन में ब्लैक कलर करना है, देन उनकी आउटलाइन करनी है। इसी तरह से हमने सभी फ्लावर्स को कवर कर लेना है। आउटलाइंस करने के साथ साथ आप देखेंगे कि हमारे फ्लावर्स कितने ही ज़्यादा खूबसूरत लगने लग जाएँगे और हमारी ड्राइंग भी ब्यूटीफुल दिखाई देगी। इसी तरह से हम हर एक फ्लावर को आउटलाइन देंगे और कवर करते जाएँगे। इसी के साथ अगर आपको मेरी ये ड्राइंग पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे साथ ऐसी ही न्यू ड्राइंग्स सीखें और अपने बच्चों को और अपनी फैमिली में सबको सिखाएँ। Thank you.